तो फिर से स्वागत आपका एक नई वीडियो के साथ दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Redmi Note 10 Pro Max है आपके पास या फिर Redmi Note 10 है कोई फरक ने पड़ता है तो इसमें आप यहां पे डबल टैप टू ऑफ डबल टैप टू ओन की सेटिंग कैसे कर सकते हैं तो स्क्रीन पर डबल टैप करने से ओफ हो जाती है स्क्रीन या फिर आन होती है तो इसके लिए आप चले जाएंगे सेटिंग पर जाने के बाद यहाँ पर आपको डिस्प्ले का ओप्शन देखने को मिलेगों डिस्प्ले का इप कर लेगों यहाँ पर आपको ड्लक कर लिनगे नौ्म नौर्मली बेक कर देंगे तो Horizon always on display पर क्लिक करना है इसके बाद यहां पर double tap to wake turn off screen का option देखने को मिलेगा आपको इस पर क्लिक कर लेना है अब यहां पर आप नॉर्मली बैक कर लेंगे यहां पर आपकी कहीं पर खाली screen पर double tap करेंगे तो आपकी screen कर लीजेगा आई होप गाइस यह वीडियो आपको पसंद आया होगा इसी टाइप के और इंट्रसिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहेगा चली मिलते आपको एक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार